Quickias. Compose your dream.
Hello दोस्तों, quickias पर आपका स्वागत है। हमारे चैनल द्वारा लगातार करंट अफेयर क्लास प्रोवाइड कराई जा रही है। Current affair UPPCS RO ARO के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन इसमें डाले गए हैं। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह क्लास आपको लगातार मिलती रहे। हम लोग शुरू करते हैं सीधे क्वेश्चन की ओर और, सारे क्वेश्चन बहुत ही महत्वपूर्ण है। ठीक है, पहली न्यूज है, सोलहवें वित्त आयोग का गठन किया गया है। तो सोलहवें वित्त आयोग का जो गठन किया गया है वो किस आर्टिकल के तहत किया गया है? आर्टिकल 280 में वित्त आयोग के गठन का प्रावधान किया गया है संविधान में, और भारत के राष्ट्रपति द्वारा वित्त आयोग का गठन जो है किया जाता है। इसके अध्यक्ष, सोलहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? डॉक्टर अरविंद पनगड़िया को बनाया गया है और इसके सचिव बनाए गए हैं सात्विक रंजन पांडे को बनाया गया। तो आपसे ये दोनों क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाएगा और आपसे अगर पूछा, ये भी पूछा जाएगा कि पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष कौन थे, तो एन के सिंह को बनाया गया था पंद्रहवें वित्त आयोग का अध्यक्ष। और जो सोलहवां वित्त आयोग बनाया गया है ये अपनी रिपोर्ट कब सौंपेंगे, तो याद रखना इनकी अंतिम तारीख है 31 अक्टूबर 2025 तक इनको अपनी रिपोर्ट को सरकार को, राष्ट्रपति को सौंपना है। और ये जो सोलहवां वित्त आयोग है ये कब से कब लागू होगा, तो ये 2030 तक के लिए लागू होगा, ये भी आपको याद रखना है। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, इसको याद रखना। ये 100% ये क्वेश्चन इस बार के पेपर में आने वाला है, इसको अच्छे से याद रखना। इसके अध्यक्ष कौन है ये सबसे महत्वपूर्ण है, आप लोग इसको बिल्कुल भी निगलेक्ट मत करना। ठीक है, इसके बाद है आपका 2023 में इंदौर शहर चर्चा में क्यों? तो 2000 जो है 23 में इंदौर शहर चर्चा में इसलिए है कि सातवीं बार इसे लगातार स्वच्छ भारत का जो है शहर घोषित किया गया है इंदौर को, और इस बार 23 में सूरत को भी घोषित किया गया। तो सूरत और इंदौर दोनों पहले स्थान पर हैं इस बार, याद रखना संयुक्त रूप से। तो लेकिन अगर एग्जाम में पूछा जाए इंदौर क्यों चर्चा में है, तो याद रखना सातवीं बार, ये सबसे महत्वपूर्ण है कि कितनी बार लगातार वो स्वच्छ शहर घोषित किया गया है, तो सातवीं बार स्वच्छ शहर घोषित किया गया है, पहला पॉइंट। दूसरा, इंदौर भारत का सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट सिटी घोषित किया गया है, यह भी याद रखना कि सब सर्वश्रेष्ठ स्मार्ट सिटी कौन बनाया गया है, तो इंदौर ही घोषित किया गया है। और तीसरा, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में इंदौर पहले स्थान पर है स्वच्छता में, किस मामले में? वायु प्रदूषण के मामले में। तो वायु, स्वच्छ वायु के मामले में और आपका स्मार्ट सिटी के मामले में और स्वच्छ शहर, तीनों के मामले में इंदौर पहले स्थान पर है। तो यहां से एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, या हो सकता है तीनों क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं एक पॉइंट में रख करके। ठीक है, तो ये क्वेश्चन याद रखना, यहां से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि इंदौर चर्चा में क्यों था। इसके बाद है आपका यूनेस्को की क्रिएटिव सिटी लिस्ट। तो यूनेस्को की क्रिएटिव सिटी जो लिस्ट होती है इसको हिंदी में कहते हैं रचनात्मक शहर सूची। तो हमारे देश में टोटल 8 ऐसे शहर हैं जिन्हें यूनेस्को की क्रिएटिव सिटी लिस्ट में शामिल किया गया है। 2023 में शामिल किया गया है, जो है दो शहरों को 2023 में शामिल किया गया है। कौन कौन से शहर हैं? तो याद रखना, केरल का कोझिकोड शहर है, इसे साहित्यिक शहर के रूप में घोषित किया गया है, शामिल किया गया है क्रिएटिव सिटी में 2023 में। और दूसरा है ग्वालियर, इसे संगीत के रूप में शामिल किया गया है 2023 में। तो ये सबसे महत्वपूर्ण है। और इसी साथ साथ आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि यूनेस्को की क्रिएटिव सिटी लिस्ट जो बनाई गई है उसमें भारत के टोटल कितने शहर हैं? टोटल आठ शहर हैं। और आठों शहर किस किस क्षेत्र में, रचनात्मक क्षेत्र में शामिल किए गए हैं, तो इस लिस्ट को आपको अच्छे से याद रखना है और कब शामिल किए गए ये भी आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो याद रखना इसमें जो है श्रीनगर को शामिल किया गया है शिल्प और लोक कला के क्षेत्र में 2021 में, मुंबई को फिल्म के रूप में शामिल किया गया है 2019 में, हैदराबाद को पाक कला, यहाँ पे जो है पकवान बहुत फेमस है हैदराबाद का, तो पाक कला के क्षेत्र में शामिल किया गया है 2019 में। और चेन्नई को संगीत के क्षेत्र में, कर्नाटक संगीत का केंद्र जो है चेन्नई है, तो चेन्नई को शामिल किया गया है 2017 में। और जयपुर को शामिल किया गया है शिल्प और लोक कला में 2015 में। और वाराणसी को शामिल किया गया है संगीत के क्षेत्र में 2015 में। ठीक है, तो संगीत के क्षेत्र में भारत के, ये भी पूछा जा सकता है कि संगीत के क्षेत्र में भारत के कितने शहर हैं, तो टोटल तीन शहर हैं जो संगीत के मामले में है। कौन कौन सा? ग्वालियर, इसके अलावा आपका चेन्नई और वाराणसी। ये भी पूछा जा सकता है कि शिल्प और लोक कला में कौन है, तो शिल्प और लोक कला में श्रीनगर है और जयपुर है। तो अलग-अलग करके कैटेगरी से आपसे क्वेश्चन पूछा सकता है, या एक साथ में आपको जो है चार शहर दिया जाएगा और चार जो है रचनात्मक क्षेत्र दिया जाएगा और आपको वहां पर मिलाना भी होगा। तो ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा सकता है, या फिर जो है वर्ष भी पूछा जा सकता है कि किस वर्ष इनको शामिल किया गया है। तो यूनेस्को की रचनात्मक शहर सूची क्रिएटिव सिटी लिस्ट में भारत के टोटल आठ शहर हैं, इनको अच्छे से याद रखना और किस क्षेत्र में शामिल किए गए हैं यहाँ से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, तो इसको बहुत अच्छे से देखना, यहाँ से क्वेश्चन बिल्कुल आने की संभावना बनी हुई है। ठीक है, इसके बाद है आपका भारत में यूनेस्को की अमूर्त सांस्कृतिक विरासत। तो यूनेस्को की कई लिस्ट जारी होती है, उसमें एक लिस्ट है आपकी अमूर्त सांस्कृतिक विरासत। उसमें भारत के इस समय वर्तमान में पंद्रह जो है अलग-अलग कल्चर को, अलग-अलग जो है संस्कृति को, कला को शामिल किया गया है। तो टोटल पंद्रह है इस समय, और पंद्रह नंबर पे कौन है जो अभी लास्ट में शामिल किया गया है, वो आपका गरबा है। तो एक हम पूरी लिस्ट यहाँ पे दे दे रहे हैं, कोई भी अगर एग्जाम में पूछा जाए तो आपको याद रखना है। पहला है आपका याद रखना कुटियाट्टम जो है ये आपका संस्कृत रंगमंच है, केरल का है, 2008 में शामिल किया गया। वैदिक जप की परंपरा ये भारत की है, बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट परंपरा है। रामलीला रास, रामलीला का प्रदर्शन भारत में होता है, इसको भी शामिल किया गया है। रम्माण भारत के गढ़वाल हिमालय का धार्मिक त्यौहार और अनुष्ठान रंगमंच है, उत्तराखंड का, इसको शामिल किया गया है। छऊ नृत्य ये आपका पश्चिम बंगाल, झारखंड और उड़ीसा में होता है, इसको शामिल किया गया है। कालबेलिया ये राजस्थान का है, इसको शामिल किया गया है। और मुड्डी एट्टू जो है केरल का है, ये भी रंगमंच का एक जो है आपका क्या कहते हैं संस्कृति का एक रंगमंच है, इसको शामिल किया गया है। इसके अलावा आठ नंबर पर लद्दाख का बौद्ध जाप, जो लद्दाख का बौद्ध मंत्र होता है उसको शामिल किया गया है, जो है लद्दाख जम्मू कश्मीर 2012 में। कीर्तन, कीर्तन को शामिल किया गया जिसमें गायन, ढोल बजाना, नृत्य होता है, ये मणिपुर का है, तो संकीर्तन को भी, संकीर्तन को भी मणिपुर का है, इसको शामिल किया 2013 में शामिल किया गया। और इसके अलावा जडियाल व गुरु बर्तन परंपरा और पीतल और तांबे के बर्तन ये बनते हैं कहाँ पे, पंजाब में, इसे हम ठठेरा कहते हैं, ठीक है। तो इसका भी निर्माण कहाँ किया गया है, पंजाब में होता है, तो इसको भी शामिल कर लिया गया है आमूर सांस्कृतिक विरासत में। इसके बाद नवरोज का त्यौहार, पारसियों का नववर्ष का जो त्यौहार नवरोज होता है, इसको 2016 में शामिल किया गया है। योग को शामिल किया गया है 2016 को, उसको भी आमूर सांस्कृतिक धरोहर में योग को भी शामिल कर लिया गया है। इसके बाद है आपका कुंभ का मेला, कुंभ के मेले को 2017 में शामिल किया गया और दुर्गा पूजा को 2021 में पश्चिम बंगाल का शामिल किया गया है और गरबा को 2023 में शामिल किया गया है गुजरात के लिए। तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, यही आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा, टोटल भी पूछा जा सकता है और अलग-अलग राज्यों के हिसाब से कल्चर के माध्यम से क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं। तो करंट अफेयर के माध्यम से भी और आपका आर्ट एंड कल्चर के माध्यम से अगर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो क्वेश्चन आपके गलत नहीं होंगे। इसके बाद है आपका परमाणु रिएक्टर से जुड़े हुए तीन प्रमुख न्यूज हैं और तीनों अलग-अलग क्षेत्र की हैं, तो आपसे पूछा जा सकता है। पहला, दुनिया का पहला चौथी पीढ़ी का परमाणु संयंत्र अगर पूछा जाए कहाँ लगाया गया है 2023 में, तो चीन में लगाया गया है और उसका नाम क्या है, सी, सी दाओ बे परमाणु संयंत्र। तो पूछा जाएगा सिदाओ बे परमाणु संयंत्र किस देश का है, चीन का है, और इसकी विशेषता क्या है, तो ये चौथी पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर है। ये आपको याद रखना, ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन गलत नहीं होना चाहिए, ठीक है। दूसरा, दुनिया का सबसे बड़ा परमाणु रिएक्टर संयंत्र कहाँ लगाया गया, तो जापान में लगाया गया है, उसका नाम क्या है, J T six zero S A नाभिक जो है नाभिकीय रिएक्टर है, इसका यही नाम रखा गया, ये जापान का है और ये दुनिया का सबसे बड़ा परमाणु रिएक्टर है। फिर तो आपसे पूछा जाएगा ये विश्व का सबसे ऊंचा परमाणु रिएक्टर कहाँ लगाया गया है, तो बोलीविया में लगाया गया है, रूस के द्वारा इसको लगाया गया है, ठीक है। और कहाँ पे लगाया गया है, तो बोलीविया में एक पर्वत है आपका अल्टो पर्वत, उसका नाम है पर्वत अल्फा, अल्फा और एल एल्टो नामक स्थान है, वहीं पर ये इसको लगाया गया है। तो एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। तो चौथी पीढ़ी का चीन में, सबसे बड़ा जापान में और सबसे ऊंचा बोलीविया में। और बोलीविया कहाँ है, तो दक्षिण अमेरिका का देश है, यहीं पर इसको लगाया गया है। इसके बाद है विश्व और भारत के सुपर कंप्यूटर। विश्व और भारत के सुपर कंप्यूटर 2023 की रिपोर्ट जारी की गई है नवंबर में। अब 2024 की रिपोर्ट नवंबर में आएगी, तभी हमारे लिए एक साल के लिए सबसे महत्वपूर्ण यही हो गया है कि सुपर कंप्यूटर कौन-कौन से हैं। तो याद रखना, पहली बार ऐसा हुआ है कि टॉप फाइव में एक भी चीन का सुपर कंप्यूटर शामिल नहीं किया गया है। तो सुपर कंप्यूटर की अगर हम बात करें तो सुपर कंप्यूटर में सबसे टॉप पर इसमें पहला है आपका फ्रंटियर। ये कहाँ का है? ये अमेरिका का है और ये विश्व का सबसे जो है पावरफुल सुपर कंप्यूटर है, जो 500 की लिस्ट में सबसे एक पर है, सबसे ऊपर है, ठीक है।
दूसरा है आपका अमेरिका का ही अरोरा है, ये आपका अमेरिका का ही है। और तीसरा है आपका ईगल, ये भी अमेरिका का ही है। तो शुरू के तीन अमेरिका के हैं। और चौथा है आपका फुगाकू, ये जापान का है। और पांचवा है लूमी, ये फिनलैंड का है। तो इस बार पांच में जो है चीन का एक भी नहीं है, ये आपको याद रखना है। अब अगर हम भारत के सुपर कंप्यूटर की बात करें तो भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है ये आपका है एरावत। याद रखना इस सूची में टोटल भारत के चार सुपर कंप्यूटर शामिल किए गए हैं। टोटल 500 में चार सुपर कंप्यूटर भारत के हैं। पहला है आपका एरावत। एरावत जो है ये भारत का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है, एआई की मदद से इसको बनाया गया है। और याद रखना है पूरे 500 की जो लिस्ट है उसमें जो इसकी जो रैंकिंग है वो कितनी है, तो 90 नंबर पे इसकी रैंकिंग है, ये आपको ये याद रखना है, 90 नंबर पर है ये। और दूसरा है परम सिद्धि एआई, ये भारत का दूसरा सबसे तेज सुपर कंप्यूटर है और जो इसकी जो रैंक है वो है आपका एक रैंक है पूरे वर्ल्ड में है। और जो तीसरा है आपका है सुपर कंप्यूटर वो आपका प्रत्यूष है और उसकी रैंकिंग कितनी है तो 201 है। और आपका चौथा जो सुपर कंप्यूटर है उसका नाम है मिहिर और उसकी रैंकिंग है तीन सौ चौवन रैंकिंग है। तो आपको ये याद रखना, ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, भारत के कौन सुपर कंप्यूटर कितने शामिल किए गए हैं, तो टोटल चार मैंने बता दिया है। पूरे वर्ल्ड का सबसे सुपर कंप्यूटर कौन है, फ्रंटियर, ये मैंने आपको बता दिया, इसको अच्छे से याद रखना। इसके अलावा याद रखना कि सबकी रैंकिंग कौन कौन सी है और अब चीन का इस बार एक भी सुपर कंप्यूटर टॉप फाइव में शामिल नहीं किया गया, तो आपसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट न्यूज है, हाल ही में विस्फोट हुए ज्वालामुखी 2023 में कौन कौन से ज्वालामुखी विस्फोट हुए हैं और किन देश में हैं, उनके नाम आपसे पूछे जा सकते हैं। ये क्वेश्चन हमेशा आते हैं। पहला है आपका पोपा कैट जो है पेटल ज्वालामुखी है आपका मैक्सिको का है। माउंट मेरापी ज्वालामुखी इंडोनेशिया का है। ये क्वेश्चन 100% एग्जाम में आ सकता है क्योंकि इसको लेकर के आपातकाल भी शुरू हुआ था जब वहाँ पे इंडोनेशिया में, और इसको लेकर के देखा गया था करीब जो है इससे जो है पचास हजार लोग प्रभावित हुए थे। तो माउंट मेरापी ज्वालामुखी कहाँ है, ये जावा पर है और ये इंडोनेशिया का सबसे महत्वपूर्ण ज्वालामुखी में से एक है। 2023 में भी इसमें विस्फोट हुआ है, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है। इसके अलावा किलाउआ ज्वालामुखी आपका हवाई द्वीप पर है, हवाई द्वीप का प्रशांत महासागर में है और अमेरिका का ये एक प्रांत है ये, ठीक है। और इसके बाद है चिली जो है उबीनास ज्वालामुखी, ये पेरू में है और ये भी विस्फोट हुआ था। माउंट जो है मेओन ज्वालामुखी आपका फिलीपींस में है, ये भी विस्फोट हुआ था 2023 में। ईबू ज्वालामुखी इंडोनेशिया का है, इसमें भी विस्फोट हुआ था, ये भी पूछा जा सकता है। इसके अलावा जो आपका बिला रिका ज्वालामुखी चिली में है, इसमें विस्फोट हुआ। और माउंट एटना ज्वालामुखी इटली में है, इसमें विस्फोट हुआ था। तो टोटल आठ ज्वालामुखी जो बहुत चर्चा 2023 में थे जहां विस्फोट हुए हैं, यहां से क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, तो इसको आप अच्छे से याद कर लीजिएगा, यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। हम लोग आगे बढ़ते हैं।
ये न्यूज बहुत महत्वपूर्ण है। गीता मित्तल कमेटी, इसी को सर्व महिला समिति नाम दिया गया है। इसमें जो ये कमेटी बनाई गई है इसमें तीनों महिलाएं ही हैं, इसलिए इसका नाम सर्व महिला समिति नाम दिया गया है। या इसके अध्यक्ष हैं गीता मित्तल, इसलिए इसे गीता मित्तल कमेटी भी नाम दिया गया है। इस कमेटी का गठन किसने किया है? सुप्रीम कोर्ट द्वारा किया गया है। किसके लिए किया गया है? तो मणिपुर में जो लगातार वहाँ हिंसा हो रही थी, तो मणिपुर में राहत और पुनर्वास और पुनर्निर्माण उपायों की निगरानी के लिए इसको गठित किया गया है। ये आपको याद रखना है। और ये सबसे महत्वपूर्ण इसमें यह है कि इस समिति में जो है तीनों सदस्य महिलाएं हैं, इसीलिए इसे सर्व महिला समिति भी नाम दिया गया है। तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और आजकल मणिपुर चर्चा में है, तो क्वेश्चन यहाँ से आ सकता है। गीता मित्तल जो है इसके अध्यक्ष हैं। जम्मू कश्मीर उच्च न्यायालय की जो है ये पूर्व मुख्य न्यायाधीश रह चुकी हैं। जो है इसके अलावा जो है शालिनी शशांक जो है ये बॉम्बे हाई कोर्ट की मुख्य न्यायाधीश हैं और आशा मेनन दिल्ली हाई कोर्ट की न्यायाधीश हैं। तो इन तीनों लोगों को इसमें नियुक्त किया गया। तीनों पूछा जा सकता है कि तीनों महिलाएं कौन कौन सी हैं और इस समिति का नाम क्या है, तो गीता मित्तल समिति कहो या फिर इसे हम सर्व महिला समिति कहेंगे क्योंकि तीनों सदस्य महिलाएं हैं। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि मणिपुर लगातार चर्चा में है और इस समिति का गठन किसने किया है, तो सुप्रीम कोर्ट ने किया है। तो यह क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। इसके बाद मणिपुर हिंसा से जुड़ी एक एक कमेटी और है, अजय लांबा समिति। तो अजय लांबा समिति का जो गठन किया गया है ये किसने किया है, तो ये केंद्र सरकार द्वारा किया गया है। क्यों किया गया है? मणिपुर में हिंसक घटनाओं की जांच करने के लिए किया गया है। इस समिति में तीन सदस्य हैं। अजय लांबा इसके अध्यक्ष हैं, ये गुवाहाटी उच्च न्यायालय के पूर्व मुख्य न्यायाधीश हैं। हिमांशु शेखर दास पूर्व आईएएस हैं और आलोक प्रभाकर पूर्व आईपीएस हैं। इनको नियुक्त किया गया है किसके लिए? मणिपुर हिंसा की जांच के लिए के लिए ये आपको याद रखना है। और ये केंद्र सरकार ने गठित किया है अजय लांबा समिति। ये भी हंड्रेड परसेंट उम्मीद है कि इस बार क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, तो इसको बहुत अच्छे से याद करने की जरूरत है। टू प्लस टू वार्ता, टू प्लस टू वार्ता याद रखना। टू प्लस टू वार्ता में विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री के बीच जब दो देशों की वार्ता होती है तो उसे टू प्लस टू वार्ता कहते हैं। टू, टू प्लस टू वार्ता मान लीजिए भारत अमेरिका के बीच हो रही है, तो भारत अमेरिका का देखा जाए तो भारत के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री और अमेरिका के विदेश मंत्री और रक्षा मंत्री होते हैं, तो इधर से दो और इधर से दो हो जाते हैं, तो टोटल कितने हो जाते हैं? चार हो जाएंगे। तो याद रखना, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया, टू प्लस टू वार्ता रखा गया है, आपको ये याद रखना है। और टू प्लस टू वार्ता जो इस समय हो रही है उस भारत कितने देशों के साथ टू प्लस टू वार्ता कर रहा है, तो टोटल पांच देशों के साथ कर रहा है। पांचों देश आपको यहाँ पर लिखे गए हैं। तो सबसे पहले भारत ने अमेरिका के साथ किया, जापान के साथ किया, ऑस्ट्रेलिया, रूस के साथ किया और अभी हाल में ब्रिटेन के साथ भी किया है। तो भारत पूछा जाएगा कि भारत वर्तमान में कितने देशों के साथ टू प्लस टू वार्ता कर रहा है, तो ये टोटल पांच देशों के साथ कर रहा है। तो आपको इसको याद रखना है। ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछा जा सकता है, ये भी काफी चर्चा में रहा है।
नेक्स्ट है आपका गुजरात में जो है बेनेडियम धातु की खोज हुई है। तो बेनेडियम एक धातु होती है, इसकी खोज किसने किया है? तो जी एस आई ने किया है, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किया है, खंभात की खाड़ी में यह खोजा गया है, ठीक है। और बेडेनियम के सबसे बड़े भंडार के देशों में चीन नंबर एक पर है, रूस और दक्षिण अफ्रीका शामिल हैं। सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता चीन है इसका। ब्राजील बेनेडियम का सबसे बड़ा निर्यातक देश है, यह भी पूछा जा सकता है। और भारत में बेनेडियम अयस्क का अनुमानित भंडार कितना है? तो चौबीस दशमलव छह तीन मिलियन टन है, यह आपको याद रखना है। कर्नाटक, महाराष्ट्र, उड़ीसा बेनेडियम भंडार के प्रमुख राज्य रहे हैं। तो ये विश्व और भारत दोनों मैंने बता दिया। और वर्तमान में कहाँ खोजा गया है? तो गुजरात में खोजा गया और कहाँ पर? खंभात की खाड़ी में। तो ये क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है, इसको अच्छे से याद रखिएगा। इसके बाद है चीफ फोर या फाइव फोर समूह का गठन किया गया है, इसको नाम दिया गया है फोर चीफ अलायंस। तो फोर चीफ अलायंस का जो गठन किया गया है, इसमें पूछा जाएगा कितने देश हैं, तो टोटल इसमें चार देश हैं। चार देश कौन कौन से हैं? तो यूएसए है, ताइवान है, जापान है और दक्षिण कोरिया है। तो इन चारों देशों को जो ग्रुप बनाया गया है, अलायंस बना है, उसका नाम रखा गया है जो है चीफ फोर, या उसे हम फाइव फोर के नाम से जानते हैं। क्यों किया गया है? तो वैश्विक चिप जो सप्लाई है उसमें जो है सेमीकंडक्टर का निर्माण करना है और इसका जो है सप्लाई पूरे दुनिया में करना है और चीन के प्रभाव को रोकना है। तो सेमीकंडक्टर के निर्माण में चीन बहुत आगे है, तो उसको रोकने के लिए ही इन चार देशों ने ये अलायंस बनाया है। तो ये आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि इसमें कौन-कौन से देश हैं और ये क्या है, तो आपको इसको अच्छे से याद रखना है। इसके बाद है आपका एक बहुत द्वीप चर्चा में आजकल रहा है, जो है कच्चा तीव द्वीप। कच्चा तीव द्वीप कहाँ पर है याद रखना, ये याद रखना एक ज्वालामुखी विस्फोट के कारण उत्पन्न हुआ था चौदहवीं शताब्दी में। ये पाक की खाड़ी में स्थित है। पाक की खाड़ी कहाँ पे है? तो आपको पता होगा कि पाक की खाड़ी जो है ये आपका भारत और श्रीलंका के बीच में है, आप एक मैप पे देख सकते हैं। और याद रखना विवाद का कारण क्या है कि 1974 में जो इस द्वीप को भारतीय मछुआरे यहाँ मछली पकड़ते थे और याद रखना इस द्वीप को श्रीलंका को दे दिया गया था। तो आज वर्तमान में यहाँ पे बहुत सारे जब मछुआरे जाते हैं तो इस द्वीप पर पकड़े जाते हैं और श्रीलंका की सरकार उनको पकड़ लेती है। इसीलिए तमिलनाडु के सारे मछुआरे होते हैं। इसीलिए तमिलनाडु सरकार ने इस द्वीप को पुनः प्राप्ति करने के लिए केंद्र सरकार से मांग की है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है क्योंकि ये द्वीप को लेकर के बहुत विवाद था और इंदिरा गांधी ने इस द्वीप को जो है श्रीलंका को दे दिया था। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है कि विवाद कहाँ पर हो रहा है, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें जो है अविनाश ज्वालामुखी विस्फोट अभी जो हुआ था मैंने आपको बताया था, ये पेरू में है, ये आपको याद रखना, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और ये प्रशांत महासागर में रिंग ऑफ फायर का हिस्सा है, तो ये क्वेश्चन आपसे बन सकता है। और रिंग ऑफ फायर आप देख सकते हैं, ये रिंग ऑफ फायर है, तो ये उसी का हिस्सा है, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। अभी हाल में इस पर विस्फोट हुआ था, अभी मैंने आपको ऊपर भी बताया है, तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, इसको अच्छे से याद रखिएगा, इसका नाम रट लीजिएगा अच्छे से।
इसके बाद याद रखना, एक युद्ध चल रहा है इस समय अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में। तो अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच जो युद्ध चल रहा है उस किस क्षेत्र को लेकर चल रहा है? तो नागोर्नो काराबाख क्षेत्र को लेकर के हो रहा है। याद रखना ये आपका क्षेत्र यहाँ पर है। तो अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच इस समय युद्ध चल रहा है, यह आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है। और याद रखना यह वर्तमान में अजरबैजान के अधिकार में है और यह पेट्रोलियम उत्पादक केंद्र भी है। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है क्योंकि युद्ध हो रहा है, इसको लेकर के चर्चा काफी ज्यादा हुई है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर, तो ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है। ठीक है, तो ये प्रमुख कुछ करंट अफेयर थे, इनको आप देख लीजिएगा। कहीं कोई डाउट होता है कमेंट करके पूछिएगा, उसका जवाब आपको दिया जाएगा। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे इस तरह करंट अफेयर क्लास आपको लगातार मिलती रहे। Okay, thank you.